नमस्कार बहुत सौगत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार आज हम बात करेंगे काली मिर्च की काली मिर्च एक ऐसी बस्तू है जो धन भी देता है और दुस्मनों का नास भी करता है हर किसी के घर में होता है और जिस घर में काली मिर्च होता है वहां लक्षमी भर भर के रहती है काली मिर्च का प्रयोग बहुत तरीके से किया जाता है पुजा पाठ में तंतर क्रियाओं में आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते करेंगे वीडियो के अंद तक बने रही है जीवन में कभी-कभी अपने ही सत्रों हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रों है अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से आपके परिशनलीटी से आपके खुसाली से जरन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए बस वो जलते ही रहते हैं कभी कभी तो इतने ज़्यादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काले मिर्च की बात करेंगे देखे काले मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते हैं बहुत सिंपल सी चीज है आपके किच अच्छे वातावरन का प्रवेस होता है भागी को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च मननेता है अगर आपके उपर सनीदेव की साहड़े साती धहिया परिसान जादा करें आपको तब सनीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के साहरे बांध कर किसी को दान कर दे या पीपल के नीचे रख दे या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दे तो सनीदेब के प्रकोप से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिशानियों से बाहर निगा लाएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलस्ते चले जाते है किसी ने किसी चीज में कभी बीमारियां परिशान कर रही कभी धनकी समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं एक कुछ आप ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप माल लेते हैं आपके बहुत साई टेंसन है आप परिसान है क्या करेंगे बहुत सिंपल काम करना ह सनिवार के साव काली मिर्च के पांच दाने ले ले अब उनको आप अपने सर से सात वार वार ले अपने घर में ही येकाम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर काघस बेगरे में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खिडे हो जाएं अगर चौळआ है जाएए एक एक करके चार काली मिर्च चारो दिसाओं में फेकने जो पांचवा बच गया है उसको उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मी धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकल आ साथ काली मिर्च अगर सत्रू जादा परिसान करें अपने हों पराए हों कोई भी हों सत्रू सत्रू है एक है हजार है सबका नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहिए तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से द लबाकर उसको हलका सा दरदरा कर ले या पीस ले अब इसको गाई के कच्चे दूद में मिलाकर किसी भी सनी वार या सोंबार के दिन जाकर सिबलिंग पर अर्पीत कर दे भगवान से प्राथना करें कि सत्रों से मुव्ति दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांथ हो जाएंगे 3 सनी वार या 3 सों वार लगातार कीजिगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाई का कच्चा दूद लेना है और काली मिर्च तो यह प्रीयोग जवाब कीजिगा तो लगातार नमस शपाय का जब करते रहिएगा और बाच्चित मत कीजिगा प्रीयोग करने के समें आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं घर में भी कर सकते हैं लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वहाँ पर की गई प्राथना कभी भी और स् linguisticर नहीं होती है अब कई बार चुकि ये प्रियोग बहुत सिंपल है अब होता क्या है आपके पास गाया का दूद नहीं मिल रहा है, माल लेते हैं, नहीं है, आपको खरिद के लाना होगा, आपको घर में परियोग करना है, आप जल्दी में हैं, सुबह सुबह बहुत जगा दूद भी नहीं देते, दूद वाला लेट से देते हैं, क्या करेंगे तब, तब अगर आपको लगे कि न बास्ता नहीं मिल रहा है दिसा बटक गया है या पिर आप लगता है लक्ष हीन हो गया है चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं तब एक सिंपल सा काम कीजिएगा आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज और वो अगर भुझ पत्र हो तो और अच्छा अगर आपके पास भुझ पत्र मिल जाता है तो उससे अचा कुछ हो ही नहीं सकता अब इस भुझ पत्र पर या नहीं है तो सफेद कागज ले ले जिसमें मैथ बनाया जाता है जिसमें लाइन डे नहीं होती खीची भी वही वाला लीजेगा अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू का नाम लिखिए अब लिखलेंग के बाद थोरा सा सहध उसके उपर लगा दे जहां पर सत्रू का नाम लिखा है ना उसके उपर इसके बाद काली मिर्च के साथ दाने रख दे अब इस कागज को जैसे मरजी वैसे जला दे चाहे तो कागज को जला दे या किसी आग में डाल दे जलती भी आग में ये परियोग आपके सत्रू को आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर कर देगा जब आपने सहध लगाया ना तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म आपके बारे में कुछ वो गलस सोच भी नहीं पाएग एकदम से सांथ बहुत सिंपल है लेकिन प्रियोग अदभूत है तो सत्रू से मुक्ति पाने के लिए ये प्रियोग अदभूत है और इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है अब हम आते हैं सिपजी के सरन में कई बार क्या होता है ऐसे लोग सत्रू होते हैं जिनको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाय का घी अब घी में थोरा सा घी पिगला लें इसमें पांच काली मिर्च के दाने लें साबूत लेना है किसी डबे में बरतन में लेकर जाएं सिब जी के मंदिर घर में भी कर सकते हैं बाद में इसको उठाकर कई मिट्टे में दबा दीजेगा अब सिबिलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काले मिर्च उसको अर्पीत कर दें भगवान से प्रार्थना करें आपकी रक्षा हो इसके बाद एक लोटा जल अर्पीत कर दें नमसिवाय का जब करें और अपने घर आ जाए नंदी के कान में मर्नत जरूर गई है कि बहुत सिंपल प्रेयोग है लेकिन जब आपने घी में मिक्स करके वहां पर सिबिलिंग पर अर्पीत कर दिया तो फिर आपको और कुछ सोचना ही नहीं है सब कुछ सिब जी पर छोड़ दें अब वही सब कुछ करेंगे अगर घर में नकारत्मा गुर्जा बढ़ गई हो घर में परेसानी जादा हो जगड़े लड़ाई बाद विवार टेंस अंधन नहीं बचना बार बार चोट चपेट नगना लगता है जैसे कुछ हो गया है खुसियों को नजर लग गई है तब एक सिंपल सा काम कीजेगा एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखें कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इधादों घूमते हैं कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आता कहते हैं मनुदास सा लग रहा है तब दो दाने काले मिच उनको दे दे बोलें कि दान्स से चवाएं और उसके वाद थूख दें अगर किसी भी तरह का कोई नजर दोस होगा किसी तरह कोई तंतर क्रिया होंगी उपरी हवा होगा तो वो निकल जाता है लेकिन उसके पहले एक और बाद देखें सनी वार के दिन सिर्फ सनी देव की पूजा करने से तो सनी देव की किरपा बरस्ती है तो आज हम बात कर रहे हैं काली मिर्च की अगर जीवन में ज्यादा कस्ट हो जाए सनी देव की बुरी दिष्टी हो परिसानी बढ़ गई हो तब एक चोटा सा प्रियोग करना है आपको आप अपने घर में जो सबसे अंधेरा कोना है वहा वक्त सान्त हो जाए तब इसको उठा कि दोबा दिजिएगा या फिर पीपल की नीचे मिट्टी में रख दीजिएगा अब एक और एक खास बात आप घर में दियाबाती तो करते ही होंगे आप साम के वक्त जब दियाबाती करते हैं तब एक छोटा सा काम क्या करें वैसे श संतुष्ट हो जाए उनके निवित जलाया जाता है और दूसरी बात जब भी घर में दियाबाती करते हैं दो काली मिर्च के दाने डाल कर फिर पूरे घर में दिखाईए जब दियाबाती में बाती जले की तेल जलेगा उसके साथ काली मिर्च जलेगा ना तो नकारतमक उर जा यह जाएगी वैसे तो काली मिर्च दीपक में डाल कर रोज आप साम के समय दिया वाती दिखाते समय डाल सकते हैं दो दाने ज्यादा नहीं डालना एक दाने दो डाने डालिये इदम बाती के पास रखिएगा काले मिर्च को कि वो भी हलका हलका जले और पूरे घर में उसका जब जो एक इसमेल है सेंट है वो उठेगा तो क्या होगा ना नकातमक उर जाएं भागेंगी क्योंकि काले मिर्च तमाम परिसानियों को समाप करता है हम आप से भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हरहर महादेब